हेलो एवरिवन आजके इस वीडियो में मैं आप लोगों को मल्टिप्लाय करने की एक इतनी असान सी ट्रिक बताने वाली हूँ कि कुछ ही सेकिंड्स में आप टू डिजिट के नंबर्स को मल्टिप्लाय करके आंसा निकाल लोगे अब लॉंग मैथड जो है न उसको भूल जा पर्स्ट स्टेप क्या है वन को वन से मल्टिप्लाय करके यहीं पर ही लिख दो ठीक है अब इन दोनों नंबर्स को प्लस कर लो सेकिंड्स स्टेप है प्लस करना तो 6-2 कितना हो जाएगा आपके पास 8 हो जाएगा क्लियर अब एक स्टेप रह गया बस थर्ड स्टेप है आपका आंसर हो गया ना सौल आप इसको आप जल्दी से कर सकते हैं क्योंकि यह आपने समझाए अभी मेरे से तो वन को वन से क्या वन तो आप चो हो तो इसे कैलकुलेटर में साथ साथ चेक करते रहो आपके यही आंसर आएंगे अब बात आती है इस लास्ट वाले सम में वन को वन से तो कर दिया वन ही आया पर 9 प्लस 4 करूंगी तो 13 आएगा तो क्या 13 का 13 लिख दूँ नहीं सिर्फ पीछे वाला नंबर आपक को यहां कैरी ले लेना है और कुछ नहीं करना अब इस कैरी का कहां यूज होगा वो भी बताती हूं तो थर्ड स्टेप क्या था मल्टिप्ला है न तो 49 जा कितना हो जाएगा 9 को 4 से इंटू करोगे तो 36 न अब जो यह 1 था न यह इसके अंदर क्या कर दो प्लस कर दो तो आ आगे लिखा है टेंस प्लेस पे लिए तो बाकी सब सारे ही कोशन सब आप ट्राइ करके देखेएगा इसी फॉर्मेट के इन ट्रिक से सिफ तीन स्टेप में मल्टिप्लिकेशन डन तो अब एक्जाम में टाइम सेफ कर सकते हो आप इस ट्रिक को यूज करके तो जादा से ज सबस्क्राइब एक्राइब एक्राइब टूज करके दो आप इसा लाँ है तूज जादा से लिए लिए।